हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब उमीद करती हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे तो दिवाली में खूब सरा मीठा खाके आपको कुछ तीखा चरपटा खाने का मन कर रहा है तो आप इस रेसिपी को ट्राइ कर सकते हैं बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाने में तो बि धनिया की पतिया डाल देंगे साथी इसमें हरी मिर्च और लैसुन डाल देंगे और इसको पीस लेंगे बिना पानी के तो देखे यहां पे इसको पीस लिया मैंने एक बार अब इसमें आधी सिमला मिर्च डाल दी है इससे टेस्ट फ्लेवर और कलर तीनों ही बहुत तो देखे, ढ़ी ना हैंग, आप अपने हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं, दही को मैंने अच्छे से फर्ट लेना है, अब इसमें हमने अच्छे से फर्ट लिया है और अब इसमें हमने चटनी पीस्की रखी थी, वो इसमें डाल दी है, और अच्छे से इसको हम इसमें मिला देंगे, तो ये अच्छे से देखे, यहाँ पे मिक्स हो गया है, अब इसमें डाल देते हैं कुछ मसाले, तो सबसे पहले यहाँ पर एक चोटी चमच से चिली फ्लेक्स का डाल देती हूँ देखने में यह बहुत सुन्दर लगता है इस तरीके से एक चमच से भुनावा जीरा का पाउडर आधा चमच डाल देंगे काला नमक और साथी नमक भी डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे बहुत टेस्टी लगता है यह आप इसे बनाएंगे ना तो यह आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा यहाँ पे दो चमच मैंने चीनी डाली है चीनी डालना ओप्शनल है आप चाहे तो डाली है नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अगर खटा मीठा पसंद हो तो आप चीनी डाल सकते हैं नहीं तो स्किप कर सकते हैं चीनी को तो यह अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे मिक्स करने के बाद इसको हम अभी साइट मेरे रख देंगे और फटा फट से हम फुल के बना लेंगे तो यहां मैंने एक दूसरे बतन में एक कब से बेसन ले लिया है थोड़ा सा बेसन में हींग डाल देंगे साथ यहां पर एक छोटी चमच से जीरा डाल दिया है आदा चमच हल्दी पाउडर आदा चोटी चमच से या फिर टेस्ट के इसाब हमक आदा चोटी चमच लाल मिर्च पाउडर अच्छे से मिलातेंगे और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको घोल लेंगे तो यहां पर पानी एक साथ बहुत जादा नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे और इसको अच्छे से घोल लेंगे जैसे हम पकोड़े के लिए बैटर बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही बैटर बनाना है बिल्कुल वैसे ही इसको फेट लेना है अच्छे से इसको फेटना है चार-पाच मिनट लगेगा इसको फेटने में तो इस तरीकी से देखी मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से चार-पाच मिनट के लिए फेट लिया है अब इसको हम चेक कर लेते हैं तो एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लेंगे और थोड़ा सा इस अच्छे से इसको फाथ से हमने मिक्स कर लेना है पढ़िया से तो यह अच्छे से देखिए यहाँ पर मिक्स हो गया है अब इसको हमने इस तरीके से उठाना है और तेल में डाल देना है इस तरीके से हम पकोड़िया बना के त्यार करेंगे यहां पे तेल गरम हो गया है और हम सारी पकोड़ी है इसमों जितने अरामस से कड़ाई में आ जाए डाल देंगे और अच्छे से इसको उलट-पलट के हमने पका लेना है तो यहाँ पे देखे मैंने सारा डाल टीया है और अच्छे से इसको उलट-पलट के पका लेंगे बहुत ही असान है इसको बनाना 10 मिनट के अंदर ही आप इसे बना सकते हैं और दिवाली में खुब सारा मीठा खा के अगर आपको कुछ चटपटा तीखा खाने का मन होना तो आप इसे फटा-फट से बना के खा सकते हैं तो यहाँ पे देखिए यह अच्छे से पक चुका है इसको हम निकाल लेते हैं तो इसको मैंने निकालने के लिए एक छोटे बर्तन में थोड़ा सा हलका गरम पानी लिया है इसमें मैं इसको डाल दूँगी सारा ही इसमें डाल देंगे इसमें पकोडियां बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट एक दम फूली फूली से रहेंगी तो यहां पर इसको बस पांच मिनट के लिए इसमें छोड़ देना है और पांच मिनट के बाद जो दही वाला मिक्स है उसको एक बार अच्छे से मिला लेंगे और इधर हमारी जो पकोडियां है बहुत अच्छे से फूल गई है तो अब इसमें से हम इसको डाल देंगे दही वाले बेटर में तो यहां पर देखे मैंने इसको डाल दिया है अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे और इसको आदे गंटे के लिए इसी में छोड़ देंगे और आधे गंटे के बाद देखें यहां पर बहुत ही बढ़िया से जो फुलकें है उसने तही को अच्छे से पी लिया है तो अब यहां पर इसमें डाल देंगे एक चमस से भर के चाट मसाला एक दम चट पटा सा टेस्ट आएगा इससे और अच्छे से इसको मिला देंगे और अब इसमें मैं थोड़ा सा डाल देती हूं उपर से बारी कटा हुआ हरा धनिया और साथी इसमें थोड़ा सा प्यास डाल देंगे तो प्यास को इस तरीके से देखें रिंग में मैंने कट कर लिया है वैसे आप चाहें तो थोड़ा सा इसमें बारी कट करके भी प्यास को डाल सकते हैं तो यहां एक से चमच के करीब मैंने तेल डाल दिया है तेल को करम कर दिया थोड़ा सा लाल मिर्च को कट करके डाल दिया है और एक चमच से जीरा ढाल दिया इसको थोड़ा सा पका लेंगे और अब यहां पर गैस का फ्लेम आफ करने के बाद एक चोटी चमच से सफेद वाले तिल थोड़ी सी करीपता डाल दी है इसको भी अच्छे से पका लेंगे जरा से यहाँ पे कस्मिदी लाल मिर्च का डाल दिया और यह तड़का हमारा रेडी हो गया इसको हम डाल देंगे दही फुलकी के उपर इस तरीके से हम इसमें डाल देंगे और यह बहुत ही टेस्टी चटपटी सी दही फुलकी यहाँ पे बनके हमारी तयार हो गई है बहुत ही कम मेनत के साथ और बहुत ही टेस्टी सी यह बनके तयार हो गई है तो आप भी अगर चटपट से कुछ टेस्टी सा बनाने का सोच रहे हैं फ़िए जरूर से बना के ट्राइख की जिएगा और अगर आपको आज को वीडियो अच्छा लगा ओ तो प्लीस वीडियो को लाइक जरूर दीजएगा चैनल पे आप नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा और साथ के साथ रेसेपी को सेर जरूर से कर दीजेगा तो चलिए फिर मिलते हैं किसी और रेसेपी के साथ तब तक के लिए बाई और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धेनेवाद